नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको Northeast Frontier Railway में अप्रेंटिस के 2590 पोस्ट के समथिंग पोस्ट आई हुई है, उसके फॉर्म को कैसे भरना होगा, क्या डॉक्यूमेंट्स लगाने होंगे, कैसे आपको फॉर्म को सेंड करना होगा और उसमें क्या लिफाफों को किस तरह से भरना होगा और सबसे बड़े लिफाफे के ऊपर क्या लिखना पड़ेगा, ये सब चीज़ें मेंशन इस वीडियो में की गई हैं, मैं आपको बताऊंगा। प्लीज़ प्यारा सा वीडियो है, पाँच मिनट लगेंगे आपके और आप एक कोई भी छोटी सी या बड़ी सी गलती करने से बच सकते हो। तो प्लीज़ आपके पाँच मिनट आपके बहुत काम आएंगे। तो वीडियो अच्छा लगता है लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अब मैं वीडियो शुरू करता हूँ। तो देखिए, सबसे पहले for the office use only, जहाँ पर लिखा हो कि for the office use only, उसका मतलब होता है कि आपको वो नहीं भरना होता है। एन एफ रेलवेज खाली स्थान, फिर आपका डिवीज़न वर्कशॉप, ठीक है। To be filled by applicant his down hard writing in English, ठीक है, इंग्लिश में आपको फॉर्म भरना पड़ेगा। एन आर एफ रेलवे किस डिवीज़न के लिए कर रहे हैं वो डिवीज़न आपको वहाँ पे मेंशन करना होगा। उसके बाद सीरियल नंबर ये आपको नहीं भरना है। ऑफिस यूज रिकॉर्ड ओनली ये उसके लिए है, ठीक है, ऑफिस वाले लोग अपना आप भर लेंगे। सबसे पहले क्या करोगे, आपको एक अपना यहाँ पर तीन मंथ के अंदर खिंचा हुआ फ़ोटो लगाना पड़ेगा। फ़ोटो चिपकाने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, उसे एक गजस्टेड ऑफिसर के द्वारा आपको उसे सिग्नेचर कराना पड़ेगा। यहाँ पर लिखा है affix a recent passport size photo without cap and a colours glasses signed by the candidate gazetted officer के द्वारा। यानी कि आप खुद भी सेल्फ अटैच करोगे और किसी गजस्टेड ऑफिसर मतलब किसी सरकारी वकील, सरकारी डॉक्टर या किसी सरकारी अस्पताल में जैसे डॉक्टर होते हैं उनसे भी आप करा सकते हैं, वो गवर्नमेंटेड होना चाहिए, उससे आप करा सकते हैं। उसके बाद टू टू के बाद यहाँ पर total of the documents enclose, यहाँ पर जहाँ पर लिखा है एनक्लोज टोटल डॉक्यूमेंट्स, मतलब कितने डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं वो आपको यहाँ पर इसमें उसके नंबर लिखने पड़ेंगे। मतलब जैसे पांच डॉक्यूमेंट्स हो गए, छः डॉक्यूमेंट्स लगाए हैं वो लिखना पड़ेगा। उससे पहले टू टू में आपको एड्रेस लिखना पड़ेगा जहाँ पे आपको फॉर्म को सेंड करना है, जो कि मैं लास्ट में बताऊंगा, ठीक है। तो देखिए अब क्या करोगे, आपको पहले नंबर कॉलम में इंग्लिश में लिखना पड़ेगा अपना नाम। मान लीजिए आपका नाम रवि है, तो जो पहला ये आपका एक छोटा सा बॉक्स है, इसमें आर फिर ए फिर वी आई रवि, स्पेस फिर कुमार, लाल, शर्मा, परमा जो भी है वो आप लगा दोगे। फादर्स नेम बिल्कुल इसी तरह से मिलर आपको करना पड़ेगा, ठीक है। एक एक वर्ड करके एक एक उसमें लिखोगे बॉक्स में, फिर जब नाम पूरा हो जाए एक बॉक्स खाली छोड़ दोगे और फिर आपका लास्ट नेम लिखोगे। नाम के आगे मिस्टर श्री आदि कुछ नहीं लगाना है। अब क्या क्या करोगे, डेट ऑफ बर्थ लिखोगे, फिर एज ऑन लिखोगे, अट्ठारह नौ उन्नीस तक आप कितने वर्ष कितने ईयर के हो चुके हैं वो लिखना पड़ेगा।
एज कैसे निकालते हैं उसका वीडियो मैंने बनाया हुआ है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा एज कैसे निकालते हैं, ठीक है। सबसे बड़े लिफाफे को कैसे भरना पड़ेगा, एनवलप लिफाफे कैसे भरने पड़ेंगे, वो भी आपको उसमें एक लिंक मिलेगा कि ऑफलाइन लिफाफे कैसे भरें, आप देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आगे। आपका नेम, फिर आपका एड्रेस, फिर आपका contact number, email ID. Email ID है तो डाल देंगे, नहीं है तो नो कर देंगे, लेकिन नाम लिखना पड़ेगा, पूरी लाइन में एड्रेस लिखना पड़ेगा और कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको लिखना पड़ेगा। अब बात करते हैं सेक्स, प्लेस इंडिकेट मेल या फीमेल। आपको बताना पड़ेगा कि आप मेल हो या फिर फीमेल हो, पाँच नंबर कॉलम में लिख दोगे। अब क्या करोगे, नेशनैलिटी। नेशनैलिटी में आपको लिखना पड़ेगा इंडियन। रिलीजन आपका जो भी हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, पंजाबी जो भी हो वो लिख दोगे। उसके बाद please tick the ex serviceman, अगर आप एक्स सर्विसमैन हो यस कर दोगे, नहीं हो नो कर दोगे। उसके बाद फिजिकली हैंडीकैप्ड अगर हो तो यस और नहीं हो तो नो। अगर हो तो फिर आपको हैंडीकैप की डिटेल देनी पड़ेगी। हैंडीकैप में आप कौन सी कैटेगरी में आते हैं वो भी आपको बताना पड़ेगा, S C, S T, O B C, general. उसके बाद स्टेट ऑफ डोमिसाइल, मतलब आप किस स्टेट का डोमिसाइल रखते हैं, किस स्टेट का निवास प्रमाण पत्र आपके पास है वो मेंशन करना पड़ेगा, उसका नाम लिखना पड़ेगा। चॉइस ऑफ द ट्रेड, आप किस ट्रेड से अप्लाई कर रहे हैं वो ट्रेड आप दोबारा नंबर में लिख दोगे। उसके बाद तेरह नंबर में whether the applicant is the son daughter immediately department of serving ex serviceman railway, मतलब जो आप फॉर्म ये भर रहे हो क्या आप किसी रेलवे कर्मचारी के रिलेशनशिप वाले हो, अगर हो तो फिर आपको यहाँ पर डिटेल देनी पड़ेगी तेरह नंबर में। उसके बाद चलते हैं if declared is date of birth, वो ये भी उसी वाले ऑप्शन का है, आप भर लोगे, नहीं हो तो नो कर दोगे। चौदह नंबर में educational technical qualification, academic, name of the institute, year passing, division, percentage, ठीक है। उसके बाद technical ITI with trade, ITI लिखोगे इंस्टीट्यूट का नाम, उसके बाद लिखोगे उसके सामने ही आपका ट्रेड क्या है, वही उसका पासिंग ईयर, फिर आपका क्या डिवीजन रहा, आपका परसेंटेज कितना रहा यानी कि एवरेज, और आईटीआई ट्रेड ऑफ एनए, इसको भी कर दोगे आप, मतलब जो भी आपकी इसमें आई है आईटीआई ट्रेड में कर दोगे। Whether the ITI password of NCVT या एससीवीटी, आपने किससे पास किया है, एनसीवीटी से या एससीवीटी से, वो भी मेंशन कर दोगे। अब पर्सनल मार्क्स ऑफ आइडेंटिफिकेशन, आपको अपने हाथ, आपका माथा, चेहरा, उस पर कोई निशान, तिल, कटे वगैरह निशान हो तो दो ऐसे निशान आपको दिखाने पड़ेंगे जो आपका आइडेंटिफिकेशन करेंगे। उसके बाद particular of the fees, name of the post office bank, IP bank draft, draft कैसे बनवाते हैं और कैसे आपको application form में ड्राफ्ट भरना पड़ेगा उसका मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कि डिमांड ड्राफ्ट कैसे बनवाएं, उसको देख सकते हैं। अब चलते हैं आगे, local employment exchange registration number, क्या आपने रोजगार कार्यालय में रजिस्ट्रेशन कराया हुआ है, अगर है तो यस कर देंगे और नहीं है तो नो कर देंगे। अगर आप यस करते हो तो फिर इसकी डिटेल भी आपको देनी पड़ सकती है।
फिर उन्नीस नंबर कॉलम को आप पढ़ लोगे, यहाँ पर R T of candidate, signature of the candidate, date of the place यहाँ पर करोगे। ठीक है दोस्तों, ये जो तीन कॉलम आपको दिखाई दे रहे हैं, एल टी आई या फिर आर टी आई, मतलब लेफ्ट हैंड का थंब इम्प्रेशन या फिर राइट का, फिर आपका सिग्नेचर, फिर उसका डेट एंड प्लेस, ये आपको करना ज़रूरी है। उसके बाद आगे चलते हैं। आगे क्या लिखा है, for the peruse of the item dependent relative are not defined is best rules particular given the item verified and the food correct. ठीक है, signature of the incharge officer, ये आपको नहीं पढ़ना है, वो खुद कर लेंगे। For the office use record only. ठीक है, यहाँ पर लिखा है कि एम्प्लॉय is या फिर was working and the decision clear office cell. ठीक है, ये रेलवे का है, ये आपको नहीं करना होगा। ठीक है दोस्तों, signature of the incharge of the office, उसके बाद फॉर ऑफिस यूज़ ओनली, ये भी उनको ही करना है, आपको नहीं करना है। अब चलते हैं नीचे। ठीक है, ये देखिए यहाँ पर ये एडमिट कार्ड के लिए, एडमिट कार्ड को भी आपको ऐसे ही करना पड़ेगा जैसे आपको ऊपर मेंशन किया हुआ है, क्योंकि इसमें आपका एडमिट कार्ड ऑफलाइन आएगा। यहाँ पर लिखा है your serial number is office the use record only, ये भी आपको ऑफिस वाले लोग भरेंगे, आप नहीं भरोगे। ठीक है, अब मैं बताता हूँ अब आपको क्या डॉक्यूमेंट्स लगाने पड़ेंगे, किस तरह आपको सेंड करना पड़ेगा और क्या सेंड कैसे करना पड़ेगा। ये देखिए, सबसे पहले आपको वो वहाँ पर चूज़ करना पड़ेगा, ये यूनिट दी गई है वर्कशॉप, यहाँ पर पाँच सात वर्कशॉप हैं, किस वर्कशॉप के लिए आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं। ठीक है, उसके सामने उसका एड्रेस लिखा हुआ है। देखिए जैसे कि आपका ये है, ये पहले वाली है तो उसके सामने उसका एड्रेस लिखा हुआ है, मान लो तीसरे नंबर की है तो उसके सामने उसका लिखा हुआ है। आपको ये एड्रेस लिखना पड़ेगा टू के बाद। ठीक है, एक तो होता है फ्रॉम, फ्रॉम के नीचे आता है अपना एड्रेस जहाँ से हम अपने फॉर्म को भेज रहे हैं। फिर आता है टू, टू के लिए वो एड्रेस लिखना होगा जहाँ के लिए आप भेज रहे हैं। अब आगे चलते हैं। ये देखिए सबसे मेन आपके लिए ये है, आप क्या करोगे, आपको जो है अपना फॉर्म भर लेने के बाद सेंड कैसे करना पड़ेगा, आपको थॉट बाय रजिस्टर्ड पोस्ट, केवल अपने रजिस्टर्ड पोस्ट से अपने फॉर्म को अप्लाई करना पड़ेगा। ठीक है, जब आप पूरा फॉर्म फिलअप कर लोगे, आप पोस्ट ऑफिस जाओगे तो पोस्ट ऑफिस में जाके बोलना कि मुझे मेरा पोस्ट है रजिस्टर्ड करना है, तो रजिस्टर्ड पोस्ट के द्वारा आपको इसे भेजना पड़ेगा। ए फोर साइज पेपर का आपका फॉर्म होगा। उसके बाद आप क्या करोगे, यहाँ पर पढ़ सकते हैं well point to be address the address the recipient of the state above closed envelope enclosing following. उसके बाद सेल्फ एड्रेस एनवलप ग्यारह ग्यारह पाँच का विद पोस्ट स्टाम्प, उसके ऊपर जो पाँच रुपये का स्टाम्प लगा होना चाहिए और आपका साफ साफ शब्दों में सेल्फ एड्रेस उस पर लिखा होना चाहिए। सौ रुपये की फीस है डिमांड ड्राफ्ट वाली, वीडियो देख लेना, बनवा लेना और उसको फिल कर लेना। ठीक है दोस्तों, ये अब तो आपका हो गया। ठीक है, अब उसमें थोड़ा सा जो कुछ बचा है अब देखते हैं, आगे चलते हैं।
सबसे बड़ा लिफाफा जब आप फॉर्म को फिलअप कर लोगे उसके ऊपर आपको क्या लिखना पड़ेगा, application for the against age act apprentice and the decision trade applied for, किसके लिए अप्लाई कर रहे हैं एंड किस डिवीजन के लिए कर रहे हैं, ये चीज़ आपको ऊपर ज़रूर मेंशन करनी होगी। आप अपनी कैटेगरी भी ऊपर ही लिख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो सेल्फ अटैच कॉपियाँ होंगी आपकी, पूरी जो कॉपियाँ होंगी सेल्फ अटैच होगी। कॉपीज़ में आपका क्या होगा, मार्कशीट होगी दसवीं क्लास की, ठीक है, नेशनल ट्रेड का सर्टिफिकेट होगा जो कि N C H T V T के द्वारा आपके पास आया होगा। ये दोनों चीज़ होगी, सेल्फ अटैच आपको इन्हें करनी पड़ेगी। फिर S C S T O B C candidate का सर्टिफिकेट होता है, कास्ट सर्टिफिकेट होता है, मूल निवास होता है, ये चीज़ें अटेस्टेड होनी चाहिए, ये भी आपको वहाँ पर ले जानी पड़ेगी। I T I trade का भी सर्टिफिकेट आपके पास जरूर होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, आप अपना आधार कार्ड भी लगा दोगे तो और भी अच्छा हो जाएगा। Last date for the receptionist आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। और अब कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत रह गई हो आपके लिए, आपको लगता हो कि फॉर्म में रह गई है, तो एक प्यारा सा कमेंट मुझे आप कर सकते हैं। और आपको लगता है कि ये आप वीडियो आपके काम का था तो इसे शेयर करना, और फिर भी मुझे एक प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर बताना कि वीडियो कैसा लगा। उम्मीद करता हूँ अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों, वेलकम.